नमस्कार। Sanskrit Patralekhanam के पार्ट वन में हमने औपचारिक पत्र की परिभाषा सीखी और शुल्क मुक्ति का प्रार्थना पत्र हल करने का अभ्यास किया। आज हम दूसरा प्रार्थना पत्र भरेंगे जो इस प्रकार है। भवान जयपुरस्थः विद्यालयस्य छात्रः अभिनवः अस्ति। आप जयपुर स्थित विद्यालय के छात्र अभिनव हैं, यानी आपका नाम अभिनव है, आप जयपुर के विद्यालय के छात्र हैं। स्वविद्यालयस्य प्रधानाचार्याय दिनद्वयस्य रुग्णावकाशाय लिखिते प्रार्थनापत्रे रिक्तस्थानानि मंजूषायां प्रदत्तशब्दैः पूरयित्वा प्रार्थनापत्रं पुनः लिखत। अपने विद्यालय के प्रधानाचार्य को दो दिन के रुग्ण अवकाशाय बीमारी की छुट्टी के लिए लिखे गए प्रार्थना पत्र में रिक्त स्थानों को मंजूषा में दिए गए शब्दों से भरकर प्रार्थना पत्र को पुनः लिखिए। सेवायाम सेवा में श्रीमन्तः प्रधानाचार्य महोदयः डैश उच्च माध्यमिक विद्यालयः। कौन सा है उच्च माध्यमिक विद्यालय? अब पहले हम ऑप्शंस देखते हैं। मंजूषा में ऑप्शंस हैं आज्ञाकारी, अहम, अभिनवः, राजकीय, स्वीकृत्य, दिनद्वयस्य, रुग्णः, सविनयम्, आगन्तुं सधन्यवादः। आज्ञाकारी मतलब छात्र वगैरह, आज्ञाकारी शिष्य, अहम मैं, अभिनव नाम है, राजकीय यानी सरकारी, स्वीकृत्य स्वीकार करके, दिनद्वयस्य दो दिन का, रुग्णः बीमार, सविनयम विनय सहित विनम्रतापूर्वक, आगंतुम आने में, सधन्यवाद धन्यवाद। सेवायाम सेवा में श्रीमंतः प्रधानाचार्य महोदय डैश उच्च माध्यमिक विद्यालय। कौन सा माध्यमिक विद्यालय होगा? राजकीय, राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय जयपुर का हो गया ये विद्यालय। विषय दो दिन के रुग्णावकाशार्थम प्रार्थना पत्रम। महोदय डैश निवेदनम अस्ति, हमेशा याद रखिए सविनयम निवेदनम अस्ति। या तो ये पहला ब्लैंक होगा या फिर दूसरा होगा, दूसरा होगा तो निवेदनम, हमें ये लाइन याद ही कर लेनी है। सविनयम निवेदनम अस्ति यत डैश गत दिवसात अतीव डैश अस्मि। अब यहाँ देखिए क्रिया है अस्मि, अस्मि क्रिया जहाँ है तो कर्ता में अहम ही लगेगा और हमारे पास ऑप्शंस में अहम है। हमने लिखा कि मैं, यत अहम मैं, गत दिवसात पिछली पिछले दिन से, अतीव डैश अस्मि, अतीव क्या, बहुत ज़्यादा क्या हूँ मैं, रुग्णः बीमार हूँ, अतीव रुग्णः अस्मि।
अतः अहम विद्यालयम, इसलिए मैं विद्यालय में क्या आगंतुम, हमने अहम भर दिया, राजकीय भर दिया और रुग्ण भर दिया, उसको काटते जाना है हमें। अतः अहम विद्यालयम आगंतुम मीन्स आने में, इसलिए मैं विद्यालय आने में असमर्थ हूँ। असमर्थः अस्मि, असमर्थ हूँ। प्रार्थना अस्ति यत्, प्रार्थना है कि 19 से 20 मार्च तक दिनांक पर्यंतम डैश अवकाशम, 19 से 20 तक, तो क्या हुआ 19 से 20 तक दो दिन का, ये हमारे पास दिन द्वयस्य, 19 से 20 तक दो दिन का अवकाशम स्वीकृत्य, या प्रदाय शब्द भी होता है कि अवकाश देकर, और यहाँ ऑप्शंस में हमारे पास स्वीकृत्य शब्द है स्वीकार करके, दो दिन का अवकाश स्वीकार करके माम अनुग्रहीष्यन्ति, मुझ पर कृपा करेंगे। स धन्यवादः, धन्यवाद सहित, स धन्यवादः। भवताम मीन्स आपका, आपका कैसा शिष्य, आपका आज्ञाकारी शिष्य। भवताम आपका आज्ञाकारी शिष्य, नाम ऊपर पता है हमें, हम अभिनव हैं, तो आपका आज्ञाकारी शिष्य अभिनव। बहुत आसान होता है ये, बिल्कुल भी टफ नहीं होता। आज्ञाकारी भर दिया हमने, सविनयम पहले ही भर दिया, अभिनव हो गया। हमें साथ साथ काटते जाना है। अब मैं पूरा पत्र फिर से पढ़ती हूँ। सेवायाम श्रीमन्तः प्रधानाचार्य महोदया, राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय जयपुरम राजस्थानम। विषय दिनद्वयस्य रुग्णावकाशार्थम अवकाशार्थम प्रार्थनापत्रम। महोदय, सविनयं निवेदनमस्ति यत् अहं गतदिवसात् अतीव रुग्णः अस्मि, अतः अहं विद्यालयम् आगन्तुम् असमर्थः अस्मि। प्रार्थना अस्ति यत् उन्नीस तीन दो हज़ार इक्कीस तः बीस तीन दो हज़ार इक्कीस दिनांक पर्यन्तं दिनद्वयस्य अवकाशं स्वीकृत्य माम् अनुग्रहीष्यन्ति। सधन्यवादः। भवताम् आज्ञाकारी शिष्यः अभिनवः, कक्षा अष्टमी। इस तरह से दो तीन बार पढ़ेंगे, वैसे पूरा भी लिखना आ जाएगा आपको। अगला प्रार्थना पत्र है, भवान सुरेशः, आप सुरेश हैं। भवान स्वपितुः स्थानांतरण कारणात् तत्रैव पठितुम् इच्छति। आप स्वपितुः अपने पिता के स्थानांतरण ट्रांसफर तबादला कारणात् मीन्स कारण से, अपने पिता के ट्रांसफर के कारण से तत्रैव वहीं पर पठितुम इच्छति पढ़ना चाहते हैं।
अतः स्वविद्यालयस्य प्रधानाचार्याय स्थानांतरण प्रमाणपत्रं टीसी प्राप्त्यर्थं लिखिते प्रार्थनापत्रे रिक्त स्थानानि मंजूषायां प्रदत्तैः शब्दैः पूरयित्वा पुनः लिखत। इसलिए अपने विद्यालय के प्रधानाचार्य को स्थानांतरण प्रमाण पत्र के लिए टीसी के लिए टीसी प्राप्त करने के लिए लिखे गए प्रार्थना पत्र में रिक्त स्थानों को मंजूषा में दिए गए शब्दों से भरकर पुनः लिखिए। एक बार पत्र पढ़ते हैं। सेवायाम डैश प्रधानाचार्य महोदयः, राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय है डैश। विषयः स्थानांतरण प्रमाण पत्र प्राप्त्यर्थम। महोदयः निवेदनमस्ति यत् मम डैश स्थानान्तरणं डैश सञ्जातम्। अस्मात् कारणात् डैश सर्वे परिवारजनाः तत्रैव गमिष्यामः। अतः सम्प्रति डैश पठितुं सर्वथा असमर्थोऽस्मि। अतः प्रार्थना अस्ति यन्मह्यं स्थानान्तरण प्रमाणपत्रं डैश अनुग्रहीष्यन्ति श्रीमन्तः। मम पितुः डैश राज्यादेश प्रतिलिपिः संलग्ना अस्ति। डैश शिष्यः डैश। कक्षा नवमी ब। ऑप्शंस देखते हैं। स्थानांतरणस्य स्थानांतरण का, अहम अत्र मैं यहाँ, श्रीमन्तः श्रीमान, भवताम आपका, प्रदाय मीन्स देकर, पितुः पिता का, प्रयागः शहर का नाम है प्रयाग, कानपुर नगरे कानपुर नगर में, ये भी शहर का नाम है। अब इनको किस तरह से प्रयोग करना है, दोनों शहर के नाम हैं, इसको हम समझाएंगे। वयम मीन्स हम सब, सुरेश सुरेश आप हैं, प्रार्थना पत्र लिखने वाले हैं। भवान सुरेश प्रश्न में था, तो सुरेश कहाँ जाएगा? नंबर दस पे सुरेश सबसे पहले हम भर देते हैं दस नंबर पे सुरेश। सेवायाम डैश श्रीमंतः प्रधानाचार्य, एक फॉर्मेट यदि याद कर लें तो हमें पता लग जाता है। सेवायाम श्रीमंतः प्रधानाचार्य महोदया, राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय डैश। यहाँ हमेशा शहर का नाम आया करता है और मैंने बताया शहर के दो नाम हैं नीचे हमारे पास, प्रयाग और कानपुर नगरे। कानपुर नगरे में सप्तमी विभक्ति लगी है इसलिए वो नहीं आ सकता, हमें लिखना है प्रयाग। शहर कौन सा है? प्रयाग। ये हमारा विद्यालय कहाँ पर है? प्रयाग में। विषय है टीसी प्रमाण पत्र प्राप्ति के लिए। महोदया निवेदनम अस्ति यत् मम, निवेदन है कि मेरे पिता का, क्या है निवेदन? कि मेरे पितुः पिता का, स्थानांतरणम, स्थानांतरण, ट्रांसफर, डैश संजातम, कहाँ हो गया है? अब आ गया वो कानपुर नगरे, कि मेरे पिता का स्थानांतरण कानपुर नगरे संजातम, कानपुर नगर में हो गया है। अस्मात् कारणात् डैश सर्वे परिवारजनाः तत्रैव गमिष्यामः। गमिष्यामः क्रिया से पता लग रहा है कि यहाँ पर वयम आएगा, कि हम सब परिवार के लोग, वयम सर्वे परिवारजनाः तत्रैव गमिष्यामः, वहीं जाएंगे। अतः संप्रति मीन्स अधुना, अब, इसलिए अब डैश पठितुम सर्वथा असमर्थो अस्मि। यहाँ भी क्रिया से अंदाज लगाना है हमें, अस्मि है तो अहम, अहम प्लस अत्र लिखा है ये, अहम अत्र मैं यहाँ, इसलिए अब मैं यहाँ पढ़ने में सर्वथा बिल्कुल असमर्थ हूँ। अतः प्रार्थना अस्ति यन्मह्यम कि मुझे स्थानांतरण प्रमाण पत्रम प्रदाय देकर, कि मुझे टीसी देकर अनुग्रहित करेंगे आप, अनुग्रहीष्यन्ति श्रीमन्तः। मम पितुः मेरे पिता के स्थानांतरणस्य, स्थानांतरण की, स्थानांतरणस्य टीसी की एक फोटोकॉपी संलग्ना अस्ति, संलग्न है। डैश शिष्यः भवताम शिष्यः, भवताम मीन्स आपका, आपका शिष्य नंबर टेन पे हम भर चुके हैं, सुरेशः नंबर दस सुरेश। ठीक है, इस तरह से हमें थोड़ा सा अंदाज लगाना है। क्रिया दी हुई है तो हम उसके कर्ता को पहचान सकते हैं, कर्ता दिया हो तो हम क्रिया का अंदाज लगा सकते हैं। भवताम, भवतः ये तकरीबन उससे पहले आते हैं। आपका शिष्य, भवत शब्द के रूप आपको एक बार याद करने हैं। धन्यवाद।